नमस्कार, स्वागत है आपका संवाद तीन सौ पैंसठ में। आपके साथ मैं हूं दिग्विजय सिंह चौहान। उत्तर प्रदेश में क्या कुछ चल रहा है, आइए नजर डालते हैं उत्तर प्रदेश की खास खबरों पर। रायबरेली में अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। ताजा मामला भदोखर के चक्रश्री का है, जहां पेड़ काटने को लेकर विवाद में आठ लोग लहूलुहान हो गए। बरसात के चलते यहां पर पेड़ गिरा था। कुछ लोग इस पेड़ को काटने पहुंचे तो इसका विरोध करते हुए अन्य लोगों ने लाठी डंडों और कुल्हाड़ी से हमला कर दिया, जिसके बाद दूसरे पक्ष के लोग भी पहुंच गए और जमकर मारपीट हुई।
हमारी उनकी पहले की पुरानी रंजिश है, हमारी ज़मीन कुछ कब्जा कर रखे हैं दस साल से, उसका मुकदमा मुकदमा चलता है। ये वहाँ पे हमारे पापा अपने घर से खेत जा रहे थे, उनका रास्ते में उनका घर पड़ता है, तो वहाँ पे उन लोगों ने पापा को घेर कर खींच के खींचते हुए ले गए घर के अंदर। वहाँ मार वहाँ कुल्हाड़ी डंडे से कुल्हाड़ी।
थाना से करीब छः लोग आए थे, जिसमें एक आपस में लड़ाई हुआ था, पेड़ पे कुछ गिर गया था उसको लेकर। एक पार्टी के चार लोग थे, दूसरे पार्टी के दो लोग आए थे, जिसमें चार पार्टी जिस चार लोग थे उसमें एग्जामिन करने में दो को सीरियस हालत था।
हरदोई में गुरुवार की रात तेज हवा के साथ आई बारिश किसानों के लिए आफत बनकर आई है। बारिश के साथ साथ तेज हवाओं से गन्ने और धान की फसल गिर गई, जिससे किसानों को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। तेज हवा से जगह जगह पेड़ गिरने और टहनियां गिरने के साथ साथ बिजली की व्यवस्था भी अव्यवस्थित हो गई। विद्युत कर्मियों और अधिकारियों ने जिला मुख्यालय और शहरों की आपूर्ति ठीक कर दी, लेकिन देहात के इलाकों में बिजली की व्यवस्था भी शाम तक पटरी पर नहीं लौट पाई। वहीं बरसात की वजह से कई शहरों में जल भराव हो गया। साथ ही एक दीवार गिरने से एक परिवार बाल बाल बच गया।
से खराब हो रही है, बरस चुका है, चार पाँच सौ बीघा गन्ना लौट चुका है और धान बहुत काफ़ी नुकसान हो रहा है। बारिश बंद नहीं हो रही है, धान बहुत नुकसान हो रहा है, गन्ना काफ़ी लौट चुका है।
बहुत नुकसान हुआ, धान सब लौट गया और गन्ना तो बाव सब लौट गो, बहुत ज़्यादा नुकसान हो गो। बारिश अभी बंद ना है।
धान कितने लग पलटे होंगे?
धान हमारे जो कुछ होता है सब लौट गया।
उत्तर प्रदेश के हमीरपुर विधानसभा में हुए उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी के युवराज सिंह ने जीत हासिल की। समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी दूसरे और बी एस पी के प्रत्याशी तीसरे नंबर पर रहे। साथ ही कांग्रेस के प्रत्याशी को चौथा स्थान मिला। युवराज सिंह ने अपनी जीत का श्रेय पार्टी कार्यकर्ता और YOGI ADITYANATH के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी दिया। उनका कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री YOGI ADITYANATH के आशीर्वाद से ही उनकी जीत दर्ज हुई है।
की जीत है, कार्यकर्ता की जीत है, मोदी जी की और योगी जी के विकास की जीत है और उनके विश्वास की जीत।
किन मुद्दों को लेकर आप मैदान पर उतरेंगे?
नहीं, मुद्दा तो वही था, विकास जो योगी जी ने और मोदी जी ने किया, और बाकी कुछ समस्याएं आई जो उनके लिए जरूर हमने अलग से प्रयासरत करेंगे और योगी जी से मांग करेंगे।
रायबरेली जिले के शहर कोतवाली क्षेत्र में लापता युवक की निर्मम हत्या से इलाके में सनसनी मच गई। युवक की धारदार हथियार से अज्ञात लोगों के द्वारा गला रेतकर निर्मम हत्या कर दी गई। मृतक के शरीर में धारदार हथियार से कई वार किए गए। फिलहाल सूचना पर पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और हत्यारों की तलाश में जुट गई।
साढ़े पाँच पौने छः के आसपास घर पे आए हैं। उसके बाद ये नमाज़ पढ़ने के लिए निकले हैं। जब ये नमाज़ पढ़ने के लिए गए फिर वहाँ से ये लौट के आए नहीं। वही करीब साढ़े सात से आठ साढ़े आठ बजे हमने जब इनका फ़ोन मिलाया तो इनका फ़ोन बंद बता रहा था।
जी देखिए, आज सुबह हमको एक सूचना आई थाना कोतवाली क्षेत्र से, एक कब्रिस्तान के पास खबर मलंग करके एक, एक जगह है, वहाँ पे एक बॉडी के पाए जाने की सूचना हम लोगों को आई। तो जैसे जैसे हमारे सक्षम अधिकारियों ने सभी ने मौके का मुआयना किया, एस ओ ने, सी ओ साहब ने, एडिशनल एस पी साहब ने और हमारे द्वारा भी तत्काल मौके का मुआयना किया गया। तो वहाँ पर हमने एक लगभग पच्चीस वर्षीय एक व्यक्ति हैं जिनका नाम शाहनवाज है, उनकी डेड बॉडी को हमने वहाँ पे पाया।
कौशाम्बी जिले में बीती रात से ही लगातार हो रही बारिश के बाद बिजली गिरने से तीन लोग दीवार के मलबे में दब गए। ग्रामीणों ने मलबे से निकालकर तीन लोगों को एम्बुलेंस की मदद से जिला अस्पताल पहुंचाया। इलाज के लिए अस्पताल जाते समय एक युवक की मौत हो गई। वहीं गंभीर रूप से घायल पिता पुत्र को प्राथमिक उपचार के बाद प्रयागराज रेफर कर दिया गया।
भर्ती आए थे, अभी कंडीशन क्या है?
जी, तीन मरीज मेरे पास आए हैं, जिनमें से एक जो विनय कुमार मिश्रा हैं, जिनकी उम्र करीब अड़तीस साल बताई जा रही है, उनकी ऑलरेडी मृत्यु हो चुकी थी। सर पे चोट लगी थी और उनके कान से भी खून आया था, तो हेड इंजरी की वजह से उनकी मौत हो चुकी थी यहाँ आने से पहले ही।
और दारा नगर में एक जगन्नाथ मिश्र थे, वो एक्सपायर कर गए, उनके कोई नहीं था। वो बहुत पुराना जर्जर मकान था, करीब डेढ़ सौ वर्ष पुराना, लकौरी का दो मंजिल, और वो लटका हुआ था। उसी के बगल में विमल कुमार मिश्र अपने पुत्रों सहित रहते हुए।
रायबरेली पुलिस की नाक में दम करने वाले चोर गिरोह के वांछित दो फरार इनामिया बदमाशों को शहर कोतवाली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और जेल भेज दिया। पकड़े गए आरोपी काफी समय से एक गिरोह बनाकर शहर में चोरी की छोटी बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया करते थे। आपको बता दें कि इनके खिलाफ कई मुकदमे दर्ज हैं। इन आरोपियों के ऊपर दस दस हजार का इनाम भी पुलिस के द्वारा घोषित किया गया। पकड़े गए अभियुक्तों के पास से लगभग दस हजार रुपए की नकदी और चांदी के आभूषण भी बरामद किए गए।
आप सभी को ज्ञात है कि पिछले एक माह में कुछ घटनाएं हुई थी चोरी की, नकबजनी की नगर क्षेत्र में, विशेष रूप से इंदिरा नगर चौकी क्षेत्र में। उस संदर्भ में एक बड़ा गैंग प्रकाश में आया था, जो जो लोग ये घटनाओं को अंजाम देते थे, उससे बड़ी रिकवरी भी हुई थी। उसी कार्रवाई के क्रम में उस तेरह सदस्य गैंग के अब तक ग्यारह सदस्य या तो पकड़े गए थे या सरेंडर कर गए थे। दो अंतिम सदस्य थे जिनका नाम बाबूलाल और राजू।
तो आपने देखी उत्तर प्रदेश की खास खबरें, क्या कुछ उत्तर प्रदेश में चल रहा है। ठीक इसी तरह की बाकी खबरों के लिए और उत्तर प्रदेश की तमाम जानकारियों के लिए आप लगातार बने रहिए संवाद तीन सौ पैंसठ के साथ। नमस्कार।